गुड मॉर्निंग बच्चों। आज की सुबह की क्लास में आपका स्वागत है और आपको याद होगा कि कल हम लोग लेक्चर में जो है Internal Combustion Engine हम लोगों ने पढ़ना शुरू किया था। आज उसी को हम कंटिन्यू कर रहे हैं और आपको याद होगा कि हमने ये बताया था कि ऑल्दो कैरनॉट इंजन के बारे में हम पढ़ चुके हैं जो कि एक आइडियल इंजन है और वो एक रिवर्सिबल साइकिल में काम करता है, लेकिन अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो प्रैक्टिकल इंजन हैं, यानी हम Internal Combustion Engine कहेंगे और वो प्रैक्टिकल साइकिल में काम करते हैं। इनमें से एक के बारे में डिस्कशन स्टार्ट हो भी हो गया था, जिसे हम गैसोलीन इंजन कहते हैं, जिसे आप साधारण भाषा में पेट्रोल इंजन कहते हैं। और आपको याद होगा कि हमने इसके बारे में ये भी बताया था आपको कि इस तरह का जो इंजन होता है वो फोर स्ट्रोक साइकिल में काम करता है, जिसको हम इंटेक, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट, ये फोर स्ट्रोक्स कहते हैं। इसके स्ट्रक्चर के बारे में भी हम लोगों ने बात की थी कि किस तरीके से इसके अंदर एक क्रैंक शाफ्ट जो है कनेक्टिंग रॉड के थ्रू एक पिस्टन से जुड़ा रहता है और ये जो पिस्टन होता है एक सिलेंडर के अंदर आगे पीछे मूवमेंट करता है और ये आगे पीछे मूवमेंट की वजह से वो क्रैंक शाफ्ट को घुमाता है। ठीक है, इसके ऊपर के हिस्से में दो तरह के वॉल लगे रहते हैं, एक इंटेक वॉल्व कहलाता है जिसके थ्रू एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आता है, दूसरा एक एग्जॉस्ट वॉल्व होता है जिसके थ्रू इसके अंदर पैदा हुई स्मोक और फ्यूम को बाहर धकेला जाता है। इसके अलावा इसके अंदर एक स्पार्क प्लग की भी व्यवस्था होती है जो कि पावर स्ट्रोक के पहले कंबंशन करने के लिए स्पार्क प्रोड्यूस करता है। इस डिस्कशन के डिस्कशन के बाद हम लोगों ने एक इसके एक साइकिल के बारे में डिस्कशन किया था जिसे हम कहते हैं ऑटो साइकिल या गैसोलीन साइकिल। ऑटो साइकिल के नाम से ज़्यादा ये फेमस है, जिस साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन है इसके नाम पर इसको जाना जाता है। और इसमें हम लोगों ने बात की थी कि देखिए जो पूरा प्रोसेस है वो एक्चुअली वो सिक्स स्टेप्स में पूरा होगा और उन सिक्स स्टेप्स को नंबर वाइज इस इंडिकेटेड डायग्राम के थ्रू दिखाया गया है। और इसमें बताया गया था पहले भी आपको कि ये जो दो स्टेप्स हैं यानी टू टू थ्री और फोर टू वन, ये दो स्टेप्स ऐसे जो स्ट्रोक्स तो नहीं है, यानी इसके अंदर कोई वॉल्यूम का चेंज नहीं होता। स्ट्रोक का मतलब क्या हुआ कि जिसमें वॉल्यूम का चेंज हो, तो चूंकि ये टू टू थ्री में कोई वॉल्यूम का चेंज नहीं हो रहा है, जो प्रोसेस है वो आइसोकोरिक है, फोर टू वन में भी कोई वॉल्यूम का चेंज नहीं हो रहा है, तो इन दो प्रोसेसेस में जो है आ, को स्ट्रोक नहीं कहते, लेकिन बाकी जितने भी प्रोसेस होते हैं वो सबके सब स्ट्रोक कहलाते हैं। इस वजह से इसको हम फोर स्ट्रोक प्रोसेस कहते हैं। ओके, तो वो कुल मिलाकर सिक्स स्टेप कौन से हैं? वो है इंटेक स्ट्रोक, जिसे हम फाइव टू वन कह रहे हैं, जिसके अंदर की जो एयर और फ्यूल का जो मिक्सचर है जिसको इंटेक किया जाता है। देन कंप्रेशन स्ट्रोक जिसके थ्रू जिसके मतलब जब आपका जो है वॉल्यूम बढ़कर वाई वी वन हो जाता है, उस वक्त क्या होता है कि इनलेट वॉल्व बंद हो जाता है और कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान वन से टू में वॉल्यूम को रिड्यूस करते हैं, कंप्रेस करते हैं, जो उसके अंदर मिक्सचर है एयर और फ्यूल का, उसको हम कंप्रेस करके दबाते हैं, इससे प्रेशर बहुत बढ़ जाता है पर वॉल्यूम घटकर V2 ही रह जाता है। ये जो वैल्यूज मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिएगा, V1 V2। और आप गौर कर रहे होंगे कि प्रेशर भी, जो इनिशियल प्रेशर कितना था, पी नॉट था, वो प्रेशर भी राइज कर गया, ठीक है, एट पॉइंट टू। यहाँ तक तो दो स्ट्रोक पूरे हो गए, इंटेक स्ट्रोक और कंप्रेशन स्ट्रोक पूरे हो गए। इसके बाद टू टू थ्री में क्या होता है, जो स्पार्क प्लग लगा होता है वो स्पार्क प्रोड्यूस करता है और जिसकी वजह से जो अंदर भरी हुई, सिलेंडर के अंदर भरी हुई कंप्रेस्ड एयर फ्यूल मिक्सचर होता है वो जल उठता है और इसका मतलब है कि इसके अंदर हीट प्रोड्यूस होती है जिसको हम क्यू एच कह रहे हैं। इस एरो से आपको समझ में आ रहा होगा कि हीट इंटेक, हीट अंदर आती है। इसके बाद इस हीट के प्रोड्यूस होने के कारण और ये एयर फ्यूल मिक्सचर के जल उठने के कारण एक जो है एक्सपेंशन होता है और पिस्टन को धकेला जाता है और पिस्टन जो है पॉइंट थ्री से फोर यानी कि वॉल्यूम जो we to हो गया था घटकर फिर से वॉल्यूम we one तक अपने आप इस विस्फोट की वजह से अपने आप जो है बढ़ती है। तो इस वजह से वॉल्यूम तो बढ़ जाती है लेकिन प्रेशर घट जाता है और इस वाले हिस्से को कहते हैं पावर स्ट्रोक। एक्चुअल पावर इसी स्ट्रोक में जनरेट होती है, मतलब ये जो थर्ड स्ट्रोक है इसी में पावर जनरेट करता है इंजन। फोर के बाद हम क्या करते हैं कि जो आउटलेट वॉल्व है उसको ओपन कर देते हैं, खोल देते हैं। आउटलेट वॉल्व खोल देने से क्या होता है, वॉल्यूम पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो उसके अंदर हाई प्रेशर पे जो गैस भरी रहती है, मतलब जो स्मोक भरी रहती है, वो रिलीज हो जाती है, बाहर निकल जाती है और उसको हम कहते हैं एग्जॉस्ट। क्योंकि इसमें वॉल्यूम का कोई चेंज नहीं हुआ इसलिए कोई स्ट्रोक नहीं है, ठीक है। और इसमें चूंकि जो स्मोक है बाहर निकल गई तो हम इसको क्या मानते हैं कि ये एक तरीके से ना हीट को डिस्चार्ज किया और उस हीट को कहते हैं क्यू एल, है ना, वो हीट डिस्चार्ज होकर बाहर चली गई। तो फोर टू वन स्टेप पूरा हो गया। इसके बाद हम क्या करते हैं कि वो जो क्रैंक स्टेप, क्रैंक शाफ्ट जो है घूमता है और वो अंदर बची हुई जितनी भी स्मोक है उसको भी बाहर निकाल देता है। कैसे निकाल देता है? वो जो पिस्टन है वो वापस जाता है, सिलेंडर के बॉटम तक जाता है और वॉल्यूम को घटाकर रिड्यूस कर देता है, वी वन से घटाकर जीरो कर देता है। इससे सारी अंदर भरी हुई जितनी भी स्मोक है वो बाहर निकल जाती है। और वो ये जो पी नॉट है, पी नॉट किसका प्रेशर, किस प्रेशर कहेंगे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अगर आपने सिलेंडर के वॉल्व को खोला है, चाहे इनलेट वॉल्व को खोला है पहली बार जब इंटेक किया, या जो आखिरी बार एग्जॉस्ट स्ट्रोक में भी आपका आउटलेट खुला हुआ है, एक बार इनलेट खुला हुआ है, एक बार आउटलेट खुला हुआ है, तो वो एक तरीके से एटमॉस्फेयर के संपर्क में है, तो सिलेंडर का प्रेशर भी उतना ही हो जाएगा जितना कि बाहर का प्रेशर होगा। और कितना हो जाएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर, दैट इज पी नॉट, और वॉल्यूम रिड्यूस होकर जीरो हो जाता है। एंड इस प्रकार से जो है एक साइकिल कंप्लीट हो जाती है। एक साइकिल कंप्लीट हो गई, फिर से ये साइकिल दोबारा स्टार्ट होती है, यानी कि फिर से intake, compression, combustion, power, exhaust और एग्जॉस्ट स्ट्रोक काम करने लगते हैं। और इस तरीके से ये जो क्रैंक शाफ्ट है लगातार घूमता रहता है और लगातार घूमता रहता है तो फिर इससे जुड़ा हुआ, इससे जुड़ा हुआ जो भी व्हील होगी या जो भी इसे आप ड्राइव कराना चाहते होंगे, जिस चीज को भी घुमाना चाहते होंगे, उसको घुमाया जा सकता है। So this was the basic working of gasoline engine या पेट्रोल इंजन कहिए, और ये ऑटो साइकिल कहलाती है, जिसको हमने अभी इंडिकेटेड डायग्राम पे दिखाया, जिसको वहाँ कार्नोट साइकिल कहते हैं या इसको हम कहते हैं ऑटो साइकिल। आई होप आपको उसकी वर्किंग समझ में आई होगी। अब लास्टली बात कर लेते हैं एफिशिएंसी की। इसके डेरिवेशन पार्ट पे मैं नहीं जा रहा हूँ, एक तो ये ऑब्जेक्टिव पेपर इस वजह से भी, और दूसरा ये कि डेरिवेशन जो है आप नोट्स में देख सकते हैं। एक एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, इसका जो एफिशिएंसी है उसके लिए फार्मूला वही है जो आप कार्नोट साइकिल के लिए इस्तेमाल करते हैं, that is eta is equal to one minus T one by T two. ठीक, तो अब T one by T two कहाँ का टेम्परेचर है और कैसे आप मेजर करेंगे उसकी बात हो रही है। टी वन और टी टू जो है टेम्परेचर जो है पॉइंट टू और पॉइंट थ्री, आप समझ रहे हैं ना। टी वन टेम्परेचर जो है वो पॉइंट टू का है और टी टू टेम्परेचर जो है पॉइंट थ्री का है। मतलब जितना टेम्परेचर राइज करता है ड्यूरिंग कंबशन, उसकी बात यहाँ पर हो रही है। ठीक है, सो मान लीजिए कि इनिशियल टी वन टेम्परेचर कितना होगा, इनिशियल टेम्परेचर तो उतना ही होगा जितना रूम टेम्परेचर जिसे हम कहते हैं, रूम टेम्परेचर जितना होगा, 300 केल्विन है। और ड्यू टू कंबशन, जब आपने स्पार्क प्लग प्रोड्यूस किया, एयर और जो फ्यूल है उसका जो मिक्सचर है वो जल उठा और जल का उसका टेम्परेचर मान लीजिए कि बढ़ गया और हो गया 580 केल्विन, टी टू हो गया 580 केल्विन। तो अगर ये दोनों सब्सटीट्यूट कर दें तो जो एफिशिएंसी आएगी कितनी आएगी, 48%। ईटा की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे तो आएगी 48%। सो 48% कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं हुआ। तो एक तरीके से पेट्रोल इंजन की जो एफिशिएंसी होती है वो बहुत बहुत अच्छी नहीं होती है as far as power is concern. ठीक है, ऑल्दो फ्यूल एफिशिएंट जरूर होता है, ये फ्यूल कम इस्तेमाल होता है इसमें, लेकिन पावर के लिहाज से इसलिए आप देखते होंगे कि जो हैवी व्हीकल्स होते हैं, आप देखते होंगे ट्रक्स हैं, ट्रेलर्स हैं, क्रेन हैं, हाँ, या आप देखते होंगे आजकल आपके शहर में मेट्रो का काम हो रहा है तो बहुत सारी अर्थ मूवर्स मशीनें ला के रखी गई हैं, तो वो सबके सब डीजल पे काम करती हैं। तो इसका मतलब ये है कि डीजल इंजन ज़्यादा पावरफुल है। तो इसके बाद हम डीजल इंजन के बारे में ही पढ़ने जा रहे हैं। तो शुरुआत इस बात से करेंगे कि आखिर पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो ये बाईं तरफ एक गैसोलीन इंजन या पेट्रोल इंजन जिसे कहते हैं वो बना हुआ है, और दाईं तरफ एक डीजल इंजन बना हुआ है जिसको हम अभी पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो गैसोलीन इंजन की वजह से आपको एक बेसिक आइडिया तो हो ही गया कि क्या क्या चीज़ होती है। तो देखिए आपको एक यहाँ पर पिस्टन नज़र आ रहा होगा, है ना? दिख रहा है पिस्टन दिख रहा है। And that piston is connected to a connecting rod जिसके नीचे का हिस्सा नहीं दिखाया गया है। और ये जो आपका ब्लू कलर का दिख रहा है, ये क्या है? ये एक्चुअली सिलेंडर है, ठीक है? और ये क्या है? ये इनलेट वॉल्व थोड़ा सा बड़ा फिगर है तो आपको ज़्यादा स्पष्ट नज़र आ रहा होगा। ये इनलेट वॉल्व और ये क्या है? आउटलेट वॉल्व बीच में क्या लगा हुआ? स्पार्क प्लग यही स्पार्क प्रोड्यूस करता है, देखिए दिखाया हुआ है ब्लू कलर से। स्पार्क प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से क्या होता है? इसके अंदर जो मिक्सचर होता है एयर और फ्यूल का, वो जल उठता है और वो हॉट फ्लेम प्रोड्यूस करता है। तो फ्लेम को यहाँ पे दिखाया गया हुआ है और नाइट्रस ऑक्साइड गैस बनती है इसके अंदर, है ना? जिसको हम लोग कई बार ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। इसी तो कहते हैं कि ऑटोमोबाइल की वजह से जो है ग्रीन हाउस गैस बढ़ रही है। अब जरा डीजल इंजन पे आ जाइए तो बेसिक स्ट्रक्चर तो आपको देखने में एक ही जैसा लग रहा होगा। ये एक सिलेंडर, ये सिलेंडर हो गया, ये ब्लू कलर का बना हुआ है, ये पिस्टन हो गया, पिस्टन के साथ एक कनेक्टिंग रॉड है, यहाँ तक तो सब कुछ कॉमन है। एक इनलेट वॉल्व है, एक आउटलेट वॉल्व है, ये भी सब बिल्कुल कॉमन कॉमन है। हाँ यहाँ देखिए बीच में यह ये अंतर है, वहाँ पे स्पार्क प्लग लगा होता है, यहाँ पे कोई स्पार्क प्रोड्यूस नहीं किया जाता, यहाँ पर एक फ्यूल इंजेक्टर होता है, यानी आपको अभी थोड़ी देर बाद पता चलेगा कि वहाँ पे इनलेट वॉल्व के थ्रू हम एयर और फ्यूल को एक साथ भेजते हैं मिक्सचर को। यहाँ पर हम केवल एयर को भेजते हैं, फ्यूल नहीं होता। फ्यूल को इंजेक्ट करने के लिए एक अलग से फ्यूल इंजेक्टर लगाया जाता है, ठीक है, फ्यूल इंजेक्ट किया जाता है ना। आपने कई बार देखा होगा जो डीजल गाड़ियाँ होती हैं उसके ऊपर एक वर्ड लिखा था डी आई, डायरेक्ट इंजेक्शन, ठीक है। आप देखिएगा, हो सकता है डी आई के पहले कई एक दो लेटर और हों भले जरूर से, आप कारों को देख लीजिएगा या जीप को देखिएगा, उसके आगे लिखा होगा डी आई. जिन लोगों के घर में गाड़ी हो आज ही जाकर चेक करें, डीजल गाड़ी अगर हो तो, तो डी आई लिखा होता है। डी आई का मतलब मेरे ख्याल से अब आप लोग समझ गए होंगे, डायरेक्ट इंजेक्शन। तो ये डायरेक्ट इंजेक्शन होता है, पेट्रोल गाड़ी में डायरेक्ट इंजेक्शन नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ फ्यूल इंजेक्शन डायरेक्ट किया जा रहा है, ठीक है, ओके। तो अब ये डिफरेंस हमें अगर पता लग गया तो अब हम डीजल इंजन के बारे में पढ़ते हैं फिर कि डीजल इंजन कैसे काम करता है। तो यहाँ भी देखिए अगर आप गौर करेंगे तो ये भी चार स्ट्रोक में ही काम करता है, यानी कि डीजल इंजन भी जो है फोर स्ट्रोक में काम करता है। आ, पहले की तरीके से पहला जो स्ट्रोक होगा वो इनटेक होगा, जिसमें कि जो है क्रैंक शाफ्ट जो है वो जब रोटेट करेगा तो ये जो रॉड है ये ऊपर जाएगी और सॉरी उल्टा मैंने बोल दिया, ये अगर क्लॉकवाइज ऊपर की ओर क्रैंक शाफ्ट अगर रोटेट करेगा तो ये जो रॉड है ये नीचे की ओर आएगी, ये एरो से आप देख ही रहे होंगे, और इसकी वजह से जो इनटेक वॉल्व है ये खुल जाएगा। इनटेक वॉल्व खुल जाएगा तो आपकी क्या आएगा, एयर। यहाँ मेंशन नहीं है लेकिन मैं आपको पहले भी पेट्रोल इंजन में पढ़ा चुका हूँ, तो आप सुनते जाइए तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं। और देख भी रहे होंगे ब्लू कलर के डॉट से इन्होंने दिखाया कितना सुंदर सा कि एयर इसके अंदर आ जाएगा। अब एयर इसके अंदर आ गया, उसके बाद क्या हो गया, ये क्रैंक शाफ्ट देखिए रोटेट होता हुआ नीचे की ओर गया, एरो देखिए नीचे की ओर गया। इससे क्या हुआ कि ये जो कनेक्टिंग रॉड है ये ऊपर गई और इससे जुड़ा हुआ पिस्टन ऊपर गया। इससे क्या हुआ कि इसके अंदर जो एयर हुई थी वो क्या हुई, कंप्रेस हुई। एक चीज और भी ध्यान दीजिएगा, इस वक्त जब कंप्रेशन शुरू होता है उस समय इंटेक वॉल और आउट जो आउटलेट वॉल्व है दोनों क्लोज हो चुके हैं। पहले वाले में इंटेक वाले में ये खुले हुए थे। इस वाले स्ट्रोक को कहते हैं कंप्रेशन स्ट्रोक। तो ये दो तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि आपको भी पेट्रोल इंजन वाले में बताया गया था। सही बात है, there are few things which are common, few things which are not common. तो ये दोनों क्लोज हो गए और यहाँ पर जो एयर है वो कंप्रेस होने लगी। पर यहाँ पे जो एयर का कंप्रेशन होता है वो बहुत हाई डिग्री का होता है। इस वजह से जो इसके अंदर सिलेंडर बनाया जाता है वो काफी मोटा बनाया जाता है, क्योंकि बहुत हाई प्रेशर पर तो सिलेंडर के फट जाने का डर होता है, है ना। तो इसका इसीलिए इंजन का साइज भी बड़ा होता है, काफी थिक बनाया जाता है और इसके अंदर जो है काफी हाई प्रेशर पर तक ले जाकर इसको कंप्रेस किया जाता है, वॉल्यूम को काफी रिड्यूस किया जाता है। अगर हम कंपेयर करें पेट्रोल इंजन की तुलना में करीब three to four times more compression इसके अंदर होता है और यही इसकी खूबी है डीजल इंजन में। तो कंप्रेस किया गया एयर को, इस कंप्रेशन के दौरान ही जब ये कंप्रेस हो रहा है उसी दौरान ही फ्यूल इंजेक्टर से फ्यूल को ड्रॉपलेट के रूप में, एकदम ड्रॉपलेट, फाइन ड्रॉपलेट के रूप में इसके अंदर इंजेक्ट किया जाता है। जैसे सिरिंज से या आप, आप इंजेक्शन लगाते हैं उस तरीके से इसके अंदर इंजेक्ट किया जाता है। तो चूँकि उसके अंदर जो एयर होती है वो इतनी हाई प्रेशर पे होती है कि जैसे ही फ्यूल उसके अंदर इंजेक्ट हो जाता होता है उसके अंदर एक एक्सप्लोजन होता है, इसको नॉकिंग बोलते हैं। एक्सप्लोजन हो जाता है, यानी कि कोई स्पार्क स्पार्क प्लग की जरूरत नहीं है। Just because of the high pressure reside inside the cylinder and due to the entry of the fuel उसके अंदर एक एक्सप्लोजन हो जाता है। उस एक्सप्लोजन की वजह से क्या होता है कि आ, दोनों वॉल तो बंद है, तो क्या होगा, वो एक्सप्लोजन की वजह से जो प्रेशर एग्जर्ट होगा वो किसके ऊपर लगेगा, वो लगेगा पिस्टन के ऊपर। और ये पिस्टन क्या होगा, फिर वो नीचे जाएगा, पिस्टन नीचे जाएगा तो क्रैंकशाफ्ट अब ऊपर की ओर अपने आप रोटेट कर जाएगा, ठीक। और जब रोटेट कर जाएगा तो क्या होगा, ये पिस्टन नीचे की ओर आता चला जा रहा है, ठीक। और ये जो पिस्टन नीचे आएगा, इस वाले स्ट्रोक को कहेंगे, थर्ड वाले को कहेंगे पावर स्ट्रोक, ठीक। तो जो due to the explosion inside cylinder power produce हुई, एक्चुअली पावर इसी में प्रोड्यूस होती है, इस थर्ड वाले स्टेप में ही, स्ट्रोक में ही प्रोड्यूस होती है। उसके बाद क्या करते हैं, जो एग्जॉस्ट वाल्व है खुल जाता है, एग्जॉस्ट वाल्व खुलते ही उसके अंदर की जो स्मोक होती है वो रिलीज हो जाती है, अपने आप रिलीज हो जाती है। तो ये वाला जो प्रोसेस होता है इसमें वॉल्यूम का कोई चेंज नहीं होता। तो इस, ये एक स्टेप है, it is not a stroke. उसके बाद क्या होता है कि क्रैंकशाफ्ट घूमते हुए, क्योंकि तो एक मोमेंटम में है, तो वो घूमते हुए जब ऊपर की ओर जाती है तो इस रॉड को ऊपर की ओर धकेलती है और पिस्टन ऊपर जाता है, तो इसके अंदर जो बची हुई, जो अपने आप से नहीं निकल पाई स्मोक, उसको बिल्कुल बाहर निकाल देती है थ्रू द आउटलेट वाल्व.
ऑब्वियसली जैसा हमने पेट्रोल इंजन में बात करी, वैसा ही यहाँ पर भी जरा बात करके देखिए कि यहाँ पर जो साइकिल होती है, यानी जो इंडिकेटर डायग्राम होता है, जिसको हम डीजल साइकिल कह रहे हैं, वहाँ पे ऑटो साइकिल कह रहे थे, डीजल साइकिल वो कैसे काम करता है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ भी वही सिक्स सेट है, काफी कुछ मिलता जुलता है सिवाय इस टू टू थ्री। आपको याद है जब उन्होंने आपको अभी पेट्रोल इंजन बताया था, तब टू टू थ्री जो प्रोसेस था वो कैसा था? आइसोकोरिक, यानी वॉल्यूम वाज कांस्टेंट। ध्यान दीजिएगा, आइसोकोरिक था। मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको ध्यान आ जाए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप लोग उल्टा बनाते हैं। देख रहे हैं two to three volume is constant, isochoric process था। बाकी देख लीजिए, ये प्रोसेस एडियाबेटिक, एडियाबेटिक है ना, ये तो आइसोबारिक प्रोसेस है, यहाँ से यहाँ तक प्रेशर कांस्टेंट है। ये आइसोकोरिक, ये आइसोकोरिक, एडियाबेटिक, एडियाबेटिक और ये आइसोबारिक। अब जरा ये तो ऑटो साइकिल की बात हो गई। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आइसोबारिक, ओके, ये आइसोकोरिक फोर टू वन, ये एडियाबेटिक, ये एडियाबेटिक, सब कुछ कॉमन। टू टू थ्री देखिए, वहाँ आइसोकोरिक था और यहाँ पर क्या है, आइसोबारिक प्रोसेस है। इसी बात का अंतर है कि जो कंबशन होता है, है ना, जिस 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 स्टेप में कंबशन होता है वो प्रोसेस ऑटो साइकिल में आइसोकोरिक होता है, डीजल साइकिल में आइसोबारिक होता है। ठीक, प्रेशर जो है वो कांस्टेंट बना रहता है। ऐसा क्यों होता है कम? क्योंकि हमने इसके अंदर आ, कोई स्पार्क नहीं प्रोड्यूस किया। ठीक है, तो इस वजह से इसका इसका वॉल्यूम तो चेंज हुआ, इसका वॉल्यूम, क्योंकि यहाँ पे हमने कहा कि यहाँ पे एक्सप्लोजन हो जाता है, तो एक्सप्लोड होगा तो क्या करेगा, पिस्टन को धकेल देगा। तो एक्सप्लोजन तो की वजह से जो है वॉल्यूम तो चेंज हुआ, लेकिन during that time, during that time pressure में कोई चेंज नहीं हुआ, प्रेशर उतना मेंटेन रहा। हाँ, जब पावर स्ट्रोक हुआ थ्री से फोर, तब उसके बाद चूँकि जो एक्सप्लोजन होना तो वो तो हो चुका, अब उसके बाद क्या होगा, वॉल्यूम उस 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 क्या कहते हैं कि after effect of that explosion volume will increase but pressure will also decline. तो वो प्रोसेस थ्री टू फोर जिसे हम पावर स्ट्रोक कह रहे हैं वो एडियाबेटिक होगा। ठीक है, तो यानी कि इसके अंदर तीन तरह के वॉल्यूम टर्म आएँगे, we one, we to पहले भी आते थे, वन से टू के बीच में we one, we to, एक और टर्म आएगा that is we three, वो क्या है, कंबशन का एंड वॉल्यूम है वी थ्री. ठीक है, so this is also six step process, out of which four are strokes, intake, compression, combustion, power, exhaust, exhaust stroke, four are strokes and two are, जिसमें दो हैं वो क्या है, they are just step. And इसमें से जो कंबशन है टू टू थ्री जिसे हम कह रहे हैं वो इस बार आइसोबारिक है। बस इतना आपको ध्यान रखना है। जो इसके अंदर जो फॉर्मूला है, अगेन मैं डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूँ, जो फार्मूला है वो फार्मूला है eta is equal to one minus one upon gamma R E raise to power gamma minus one upon R E minus one.
into T one upon T two. तो ये फॉर्मूला जरा आप ध्यान रखिएगा, ठीक। अब इसमें जरा अलग-अलग चीजों की बात कर रहे हैं। गामा आप जानते हैं, gamma is the ratio of the specific heat at constant pressure and constant volume, CP by CV, और पढ़ा भी चुका हूं मैं, बता भी चुका हूं आपको। आर ई क्या होता है? R E is the, uh, ratio of two volume, है ना। ये है, uh, जो क्या कहते हैं वी वन और वी थ्री, यानी कि ये पावर स्ट्रोक है ना, पावर स्ट्रोक कह रहे हैं ना इसको, three to four power stroke कह रहे हैं। तो पावर स्ट्रोक के अंतिम और शुरुआती वॉल्यूम के बीच का रेशियो है, यानी कि पॉइंट फोर पे वॉल्यूम कितना था वी वन और पॉइंट थ्री पे वॉल्यूम कितना था वी थ्री, इन दोनों के रेशियो को हम कहते हैं आर ई। यहाँ पे एक टर्म डिफाइन किया गया है और ये टर्म यहाँ पे इस्तेमाल हुआ R E H power gamma minus one upon R E minus one, ठीक। सो एक्चुअली पावर स्ट्रोक में जो वॉल्यूम का जो चेंज होता है, और ये चेंज कैसा होगा, ये तो अपने आप ही होगा, एक्सप्लोजन हो चुका है, एक्सप्लोजन के धक्के से जो है जो वॉल्यूम उसका था वी थ्री के टाइम पे जो वॉल्यूम था वो वॉल्यूम सिलेंडर के अंदर का जो वॉल्यूम था वो इंक्रीज हुआ क्योंकि पिस्टन जो है उसको धकेला जा रहा है, तो वॉल्यूम इंक्रीज हुआ और ये वॉल्यूम फाइव टाइम्स तक इंक्रीज हो सकता है। तो एक एग्जांपल यहाँ पे देखिए लिया हुआ कि मान लीजिए कि वॉल्यूम में चेंज जितना हुआ पावर स्ट्रोक में वो है फाइव टाइम्स, तो आर ई कितना होगा फाइव, और गामा एयर के लिए हम लोग जानते हैं वन पॉइंट फोर लेते हैं। और जब जब शुरुआत हुई पावर स्ट्रोक की तब टेम्परेचर मान लीजिए था, सॉरी कंबशन की, तब टेम्परेचर था T one equal to three hundred और at the end of combustion temperature कितना था, ये, ये कंबशन के शुरुआती और यानी कि पॉइंट टू पॉइंट थ्री का टेम्परेचर बता रहे हैं, पॉइंट टू पे टेम्परेचर था थ्री हंड्रेड केल्विन और पॉइंट थ्री पे टेम्परेचर था नाइन हंड्रेड नाइनटी केल्विन। आप गौर कीजिए वहां कितना था, वहां पे तो करीब टू एट्टी केल्विन का डिफरेंस था, है ना। और यहाँ पर आप देखिए तो करीब eight hundred kelvin, almost eight hundred kelvin का, नहीं सॉरी सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड kelvin का डिफरेंस हो गया, six ninety kelvin that is seven hundred kelvin के आसपास का डिफरेंस हो गया। तो चूंकि यहाँ पे एक्सप्लोजन होता, कोई स्पार्क नहीं प्रोड्यूस हो रहा, आप भी अंदाजा लगा सकते हैं कि एक एक्सप्लोजन और एक स्पार्क की तुलना में एक्सप्लोजन में बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगी, तो Q H will be quite high, correct. तो नाइन नाइनटी, तो अगर ये वैल्यू यहाँ पर रख दें तो ईटा की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आई, फिफ्टी फोर परसेंट। तो अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि डीजल इंजन की एफिशिएंसी वो गैसोलीन इंजन से ज़्यादा क्यों होती है और कितनी ज़्यादा होती है, और इसको ज़्यादा कर, और करना चाहें तो क्या करें, आर ई की वैल्यू को और बढ़ाते जाए, गामा तो आप बढ़ा नहीं सकते, यानी वॉल्यूम में डिफरेंस और ज़्यादा अगर हो तो यानी कि V one upon V three और ज़्यादा अंतर हो जाए, पाँच गुना की जगह सेवन टाइम्स और टेन टाइम्स कर दें तो एफिशिएंसी को बढ़ाई जा सकती है, पर इसकी भी एक लिमिट है, आप एफिशिएंसी को कोई हंड्रेड परसेंट नहीं कर सकते, ठीक है। So this was all about the Internal Combustion Engine. और अब इसके बाद जिस आर्टिकल को हम आज टेकअप करने वाले हैं, उस आर्टिकल, वो आर्टिकल जो है एक्चुअली आपके इस पूरे Thermodynamics का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, that is the entropy. ठीक है, लेकिन इसको डिस्कस करने के पहले आपको कुछ चीज़ों को पहले आपको बनाना होगा for the reversible engine, then for the irreversible engine, फिर आप एंट्रोपी के कॉन्सेप्ट तक पहुँच पाएँगे। और entropy is the outcome of the second law of Thermodynamics. ठीक है, तो सेकंड लॉ ऑफ Thermodynamics के बारे में मैंने थोड़ा पढ़ ही लिया है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। देखिए, मैं बहुत सिंपल सी शुरुआत करना चाहता हूँ। मान लीजिए कि कोई एक प्रोसेस हो रहा है, मैंने एक इंडिकेटर डायग्राम आपने ड्रॉ कर रखा हुआ है, प्रेशर एंड वॉल्यूम, और एक प्रोसेस हो रहा है आई टू एफ, एक प्रोसेस हो रहा है। अब इसके बारे में हमें पता नहीं कि ये आइसोथर्मल प्रोसेस है कि एडियाबेटिक प्रोसेस है, हमें नहीं पता है। एक कर्व हमने इस तरीके से खींच दिया, ये कर्व किसी भी शेप का हो सकता था, फिलहाल यहाँ पे कर्व हमने इस तरीके से खींच दिया, आर्क जैसा कर्व बना दिया। तो क्या ये प्रोसेस एडियाबेटिक है कि ये प्रोसेस आइसोथर्मल है, हमें नहीं पता। हमें ये पता है कि आई से जो एफ है ये प्रोसेस रिवर्सिबल प्रोसेस है। ठीक, हम इस तरीके के किसी भी प्रोसेस को segment wise, segment wise adiabatic process और आइसोथर्मल प्रोसेस में ब्रेक कर सकते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि एडियाबेटिक प्रोसेस का जो स्लोप होता है वो आइसोथर्मल प्रोसेस के तुलना में गामा टाइम्स ज्यादा होता है। ठीक है, और ज्यादा स्टीप होता है एडियाबेटिक प्रोसेस। तो हमने क्या किया, हमने तीन लाइन ड्रॉ की है। देखिए एक ये लाइन है, इसको हम एडियाबेटिक प्रोसेस की लाइन कह रहे हैं। आल्दो आपको लग रहा होगा कि स्ट्रेट लाइन तो नहीं होती एडियाबेटिक प्रोसेस का, कर्वेचर जैसा होता है, लेकिन उस कर्वेचर को अगर हम बहुत छोटा ड्रा करें, बहुत थोड़ा सा, है ना, आप आई से एफ वाला ये जो सेक्शन है, या मान के चलिए कि ये बिल्कुल एलिमेंट है, इनफाइनाइटली स्मॉल, आई से एफ जो प्रोसेस चलाया गया वो इनफाइनाइटली स्मॉल। वैसे भी रिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में बताया जाता है, पढ़ा में पढ़ाया गया होगा, इस प्रोसेस को वेरी स्लोली, बहुत स्लोली और छोटे छोटे स्टेप में चलाना चाहिए। तो आई से एफ जो है यहाँ जरूर बड़ा सा आपको दिख रहा होगा, लेकिन इनफाइनाइटली स्मॉल है। तो इसको हम दो तीन छोटे छोटे हिस्सों में बांट रहे हैं। पहला हिस्सा आपको भले स्ट्रेट लग रहा होगा, लेकिन एडियाबेटिक आप जानते हैं हल्का सा कर्वेचर होता है एडियाबेटिक प्रोसेस। ठीक, और फिर ये दूसरा दिख रहा होगा, इसे भी आइसोथर्मल प्रोसेस, फिर ये एक और दिख रहा होगा तीसरी स्ट्रेट लाइन एडियाबेटिक प्रोसेस। तो सभी एडियाबेटिक प्रोसेस के स्लोप सेम होते हैं, आप जानते हैं, और सभी आइसोथर्मल प्रोसेस के भी स्लोप सेम होते हैं, पर चूँकि दूसरा कोई आइसोथर्मल प्रोसेस में नहीं दिखाया गया, सो यहाँ पे तीन में बांटा, आप कह सकते हैं कि हम इसको चार में बांटना चाहते हैं, बिल्कुल बांट सकते हैं, पाँच में बांट सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप कम से कम तीन में जरूर बांटिए, ठीक है, ताकि एक आइसोथर्मल प्रोसेस दोनों तरफ एडियाबेटिक प्रोसेस से घिर जाए।
ठीक, तो ये जितने भी प्रोसेस है they are reversible, reversible adiabatic process, reversible isothermal process. So अब जरा देखिए पॉइंट ए से लेकर पॉइंट एफ तक की बातें करते हैं। पॉइंट आई से पॉइंट एफ तक में आई से ए एक सेगमेंट जो which is very close to the curve is adiabatic. Then A to B, ये आधा कर्व के नीचे है, आधा कर्व के ऊपर है। कर्व इसको ये जो स्मूथ लाइन है उसको कह रहे हैं, और ये dash line isothermal. A to B का आधा हिस्सा कर्व के नीचे है, आधा हिस्सा कर्व के ऊपर है, ये isothermal. Then B to F is the adiabatic. ठीक, सो एक, एक आई एफ जो एक रिवर्सिबल प्रोसेस है उसको I to A reversible adiabatic, I to B reversible isothermal process, B to F reversible adiabatic process में बांटा जा सकता है। ठीक, चूँकि एडियाबैटिक प्रोसेस में कोई हीट का ट्रांसफर तो होता नहीं है ना, यानी कि आई से ए और बी से एफ में तो कोई हीट का ट्रांसफर होगा नहीं, तो इस कर्व आई से एफ में जो हीट का ट्रांसफर होता है वो अगर मान लीजिए क्यू आई एफ है, ये जो कर्व है आई, आई टू एफ, इसके लिए जो हीट का ट्रांसफर होता है उसको मान लीजिए हम कहते हैं क्यू आई एफ, करेक्ट। तो that Q I F is equal to the Q A B, isothermal में जो हीट का ट्रांसफर होगा उसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि ये आई एफ तीन प्रोसेस से मिलकर बना, एडियाबैटिक, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक। ये दोनों एडियाबैटिक में कोई हीट का ट्रांसफर नहीं हुआ, तो जो हीट का ट्रांसफर होता है किसमें होता है, केवल आइसोथर्मल प्रोसेस में होता है। ठीक है, सो क्यू आई एफ से is equal to Q A B कह सकते हैं। अब मैं एक फिगर आपको थोड़ी और डिटेल दिखाऊँगा और इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करूँगा हाँ, अगले लेक्चर में, क्योंकि इसमें लगेगा थोड़ा टाइम। ओके, अब आप देखिए, अब उसी कर्व को जो छोटा सा हिस्सा था ना, उसी कर्व को हमने एक्सपेंड किया और एक ऑलमोस्ट इलिप्टिकल एक साइकिल जैसी बना दी। एक साइकिल है, कंप्लीट साइकिल, ठीक है, एक घेरा जैसा बना दिया। और इस घेरे को क्या किया, आप देखिए बहुत सारे एडियाबेटिक प्रोसेस, आप देख रहे हैं ये जो वर्टिकल जैसे कर्वेचर दिख रहे हैं, ये वर्टिकल कर्वेचर, ये सारे जो ऊपर से नीचे की ओर आ रहे हैं, ये सब के सब क्या है, दे आर एडियाबेटिक प्रोसेस। और जो एक हॉरिजेंटल, ऑलमोस्ट हॉरिजेंटल दिख रहा है, छोटे छोटे पीसेस में दिख रहे हैं, ये दिख रहा है, ये, ये, ये सब क्या, दे आर आइसोथर्मल प्रोसेस से हमने घेर दिया, घेरा कर लिया। ठीक, और जैसे कि अभी पीछे के फिगर में हमने दिखाया था कि आई से एफ को हमने आई ए, ए बी और बी एफ।
मान लिया कि इक्वलेंट मान लिया, वैसे ही यहाँ भी आप इस फिगर को बहुत ध्यान से देखिएगा और हो सके तो कल को वीडियो में भी इसको और ध्यान से देखिएगा। देखिए हमने पूरे प्रोसेस को, ये जो बोल्ड लाइन देख रहे हैं आप, घेरा हुआ है ए टू बी आइसोथर्मल, ठीक है, E to B adiabatic, E to F isothermal, और यहाँ से, यहाँ पे नंबर कुछ नहीं लिखा, यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरे कर्सर पे ध्यान दीजिएगा, adiabatic isothermal, adiabatic isothermal, adiabatic isothermal, adiabatic isothermal and so on. देखते हैं आप, देखते जाइए। इस तरीके से हमने एडियाबेटिक आइसोथर्मल जैसे पीछे के भी फिगर में दिखाया था, उसी तरीके से इसको यहाँ पर घेर दिया। और फिर क्या कहा कि ये जो एडियाबेटिक आइसोथर्मल से घिरी हुई साइकिल है, है ना, इसे जो घिरी हुई एडियाबेटिक आइसोथर्मल ही जिसकी बाउंड्रीज पे है, या तो एडियाबेटिक है या आइसोथर्मल है, से घिरी हुई जो साइकिल है that is equivalent to the वो जो कर्व्ड साइकिल है, है ना, जो इलिप्टिकल जैसी दिख रही है, अंडाकार, उस साइकिल के इक्विवेलेंट है। ऐसा कैसा कह सकते हैं? शेप में थोड़ा डिफरेंस तो है, कुछ हिस्सा उसका देखिए कहीं कहीं पर छूट जा रहा है और कहीं कहीं पर ये जो आप साइकिल बना रहे हैं, है ना, आप जो रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, बोल्ड लाइन से रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, वो कहीं कहीं उसको क्रॉस कर जाती है, आगे बढ़ जाती है, ठीक। तो यहाँ पर दोनों को इक्विवेलेंट तब आप मान सकते हैं जबकि ये दो जितने एडियाबेटिक्स हैं दे आर इनफाइनाइटसिमली क्लोज्ड। जितने एडियाबेटिक, यानी कि दो एडियाबेटिक है ना, देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ बने, लेकिन आपको देखने में क्या लग रहा है कि इनके बीच में सेपरेशन है, अच्छा खासा सेपरेशन दिख रहा है। अगर इनके बीच का सेपरेशन इनफाइनाइटसिमली स्मॉल हो, बहुत ही छोटा हो, बहुत कम हो, तो क्या होंगे कि ये जो आइसोथर्मल्स होंगे जिनको कनेक्ट कर रहा है, जैसे ए से बी कनेक्ट कर रहा है, ई से एफ कनेक्ट कर रहा है, नीचे डी से सी कर रहा है, एस से जी कर रहा है, ये आइसोथर्मल्स के साइज क्या हो जाएगा, they will become very small, बहुत ही छोटे जाएँगे, क्योंकि एडियाबेटिक्स बहुत ही पास पास आ गए। तो अगर आप ऐसा कर पाए तो जो रिजल्टेंट कर्व बनेगा, कैसा बनेगा, रिजल्टेंट साइकिल बनेगी। रिजल्टेंट साइकिल मेड ऑफ किसी का बना हुआ, adiabatics curve and isothermal curve से मिलकर जो बना होगा वो ऑलमोस्ट 99.9% ऑलमोस्ट घेर लेगा ये जो एक इलिप्टिकल साइकिल बना हुआ है, है ना। कहीं पे हो सकता है थोड़ा सा छूट जाए, बहुत थोड़ा सा, इनफैक्ट लगभग नेग्लिजिबल अमाउंट कहीं छूट जाए या कहीं थोड़ा सा ज्यादा हो जाए, तो भी कुल मिलाकर उसके बराबर होगा। लेकिन ये भी मैंने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि जितने एडियाबेटिक प्रोसेस होते हैं, उनमें तो कोई हीट का ट्रांसफ़र नहीं होता है। केवल आइसोथर्मल में ही हीट का ट्रांसफ़र होता है, ठीक? तो कुल मिलाकर जो इस इंडिकेटर डायग्राम, किस इंडिकेटर डायग्राम की बात कर रहे हैं? वो जो इलिप्टिकल जैसा बना हो उसकी बात कर रहे हैं। एक इलिप्टिकल है और एक इक्विवेलेंट है। इक्विवेलेंट किससे बना? एडियाबेटिक आइसोथर्मल से मिलकर बना। तो जो एक्चुअल साइकिल है, उस एक्चुअल साइकिल में जितना हीट का ट्रांसफ़र होगा that is equal to the heat transfer in isothermal portions. जितने आइसोथर्मल पोर्शंस हैं उनमें जितना हीट ट्रांसफ़र होगा उसी के बराबर हीट ट्रांसफ़र होगा जितना कि ओरिजिनल साइकिल में हीट ट्रांसफ़र हुई, ठीक? क्योंकि एडियाबेटिक में नहीं होती। आई होप इतना तो आपको क्लियर हो ही गया होगा। अब मैं चूँकि टाइम बहुत ज़्यादा बचा नहीं है, फिर भी मैं एक छोटा सा एक पॉइंट बताकर फिर मैं फिनिश करूँगा और आपके क्वेश्चन लूँगा। इसमें से एक कर्नॉट साइकिल, कर्नॉट साइकिल किसे कहते हैं? जिसमें दो एडियाबेटिक और दो आइसोथर्मल से घिरी साइकिल, किसको कह रहे हैं Carnot cycle? A B C D A. देखिए फिर से A B C D A. एक कर्नॉट साइकिल ले लेते हैं, एक कर्नॉट साइकिल ले लेते हैं जिसमें ए से बी में हीट कितनी आ रही है? Q1, और सी से डी में कितनी हीट रिजेक्ट हो रही है? Q2। Q1 हीट किस टेम्परेचर पर रिसीव हो रही है? सोर्स का टेम्परेचर कितना है? T1। और Q2 जो है हीट कितने टेम्परेचर पर रिजेक्ट हो रही है? T2। तो ये तो कर्नॉट साइकिल हो गई, A B C D A. और अगर ये कर्नॉट साइकिल है तो कर्नॉट साइकिल के बारे में आप इस एक्सप्रेशन से भली भांति परिचित होंगे, है ना। ए बी के लिए क्या लिख सकते हैं? Q one upon T one. और सी डी के लिए क्या लिख सकते हैं? Q two upon T two लिख सकते हैं ना, ठीक। ऐसे ही चूँकि जानते हैं कि Q2 तो निगेटिव होगा क्योंकि इसके अंदर हीट रिजेक्ट हो रहा है, तो निगेटिव यहाँ साइन लगा दीजिए। अभी तो साइन नहीं लगाया, लेकिन अगर निगेटिव साइन लगाकर उसके बाद आप उसको इक्वल के लेफ़्ट साइड में ले जाइए तो फार्मूला क्या हो जाएगा? Q1 upon T one plus Q two upon T two equal to zero. ध्यान रखिएगा Q1 पॉजिटिव है, Q2 निगेटिव है, इस वजह से हमने इधर जब लाए तो प्लस हो गया, Q1 upon T one plus Q two upon T two equal to zero. अच्छा, अब जरा दूसरा कर्नॉट साइकिल कंसिडर कीजिए, E F G H E, इसमें करें, इसमें क्या हुआ? T3 टेम्परेचर सोर्स का है, कितना हीट ले रहा है? Q3, और रिजेक्ट कितना कर रहा है? Q4 एट टेम्परेचर T4। तो इसके लिए भी ऐसा ही फॉर्मूला लिख सकते हैं, Q3 upon T three plus Q four upon T four is equal to zero. तो ये जो ओरिजिनल साइकिल है उसको हम कह सकते हैं कि वो इसी तरह की बहुत सारी छोटे छोटे कर्नॉट साइकिल से घिरी हुई है। छोटे छोटे मतलब जिसकी विड्थ कम है, लेंथ तो है, लेंथ नहीं कम है, विड्थ जो है उसकी वो इनफाइनाइटसिमल है, से घेरी, सर घेर के बनाई जा सकती है। तो हमने लिख दिया कि इस बारे, इस वाला जो कार्नोट साइकिल के लिए लिख दिया Q three upon T three plus Q four upon T four is equal to zero. इसी तरीके से अगले के लिए लिख सकते हैं Q five upon T five plus Q six upon T six equal to zero, ठीक। तो जो ओरिजिनल साइकिल का इक्विवेलेंट कार्नोट साइकिल्स का जो समूह हो गया है ना, उन सबके लिए इन टोटल क्या लिख सकते हैं आप, उनके लिए पूरी एक सीरीज लिख सकते हैं Q one upon T one plus Q two upon T two plus Q three upon T three plus Q four upon T four plus and so on is equal to zero, ठीक। तो इसी को समेशन, मैथमेटिक्स में समेशन सिखाया जाता है। समेशन के तौर पर मान लीजिए there are n number of Carnot cycles, n number of, ठीक। सो समेशन के तौर पर क्या लिखेंगे, I is equal to 1 to n Q I upon T I is equal to 0, ठीक। यह ध्यान रखिएगा कि चूंकि एडियाबैटिक पोर्शन में कोई हीट ट्रांसफर नहीं हो रही, इसलिए हम केवल आइसोथर्मल को ही कंसीडर कर रहे हैं। अगर ये जो कार्नोट साइकिल्स के इनफाइनाइटसिमल विथ के जो कार्नोट साइकिल हैं, उनका जो ग्रुप है that is equivalent to the original cycle, ठीक है। क्योंकि इनकी विथ इनफाइनाइटसिमल है तो इस वजह से समेशन की बजाय आप क्या ले सकते हैं, समेशन की बजाय आप ले सकते हैं इंटीग्रेशन। आपको मैथमेटिक्स सिखाया गया होगा कि इनफाइनाइटसिमल हो जाए अगर आइसोथर्मल प्रोसेस का साइज बहुत ही छोटा हो जाए तो आप समेशन को रिप्लेस कर सकते हैं इंटीग्रेशन से। और ऑब्वियसली अगर विथ इनफाइनाइटसिमल हो गई तो विथ क्या है एक्चुअली, आइसोथर्मल प्रोसेस है, तो आइसोथर्मल प्रोसेस भी क्या हो गया, बहुत ही छोटा हो गया। तो उस आइसोथर्मल प्रोसेस, छोटे से आइसोथर्मल प्रोसेस में जो वो हीट लेगा या रिजेक्ट करेगा वो भी क्या होगा, वो क्वांटिटी भी बहुत कम होगी। तो हम उसको क्या लिखें, उसको हम डिफरेंशियल फॉर्म में लिखें, क्या लिखें, डिफरेंशियल की फॉर्म में लिख रहे हैं डेल क्यू और टेम्परेचर तो खैर इसका टी है, डेल क्यू अपॉन टी, और समेशन की जगह पे क्या आ गया, इंटीग्रेशन, और लूप इंटीग्रेशन लिखा गया, क्यों, क्योंकि ओरिजिनल साइकिल किस तरीके की है, लूप है, है ना, लूप जैसी बनी हुई है, तो इसलिए लूप इंटीग्रेशन। आर क्यों लगाया, क्योंकि सारा प्रोसेस एडियाबैटिक आइसोथर्मल जो कंसीडर किया गया वो कैसा था, वो रिवर्सिबल था। तो अब हमारे पास फॉर्मूला क्या आ गया, loop integration del Q by T is equal to zero, ठीक है। This is known as Clausius theorem, और इसको ये भी कहते हैं Clausius statement of the second law.